दुनिया के छह शक्तिशाली देशों और ईरान के बीच हुआ ये समझौता दुनिया भर में शांति के लिए बेहद अहम है। लंबे समय से ईरान के परमाणु कार्यक्रम को लेकर जारी गतिरोध के बीच जब फैसले की घोषणा हुई तो दुनिया भर में इसका स्वागत किया गया। भारत के साथ ही दुनिया की तमाम महाशक्तियों ने समझौते को नई शुरुआत करार दिया।
We are happy that there has been a breakthrough and we would like to compliment all those who were engaged in the negotiations. And I'm sure that this will bring more trust and stability in the region.
आइए आपको बताते हैं कि समझौते में है क्या। पाँच फ़ीसदी से ज़्यादा का यूरेनियम संवर्धन रोक दिया जाएगा। प्रतिबंधों में आंशिक रियायत के एवज में ईरान संवर्धित यूरेनियम के भंडार को कम करेगा। 20 फ़ीसदी संवर्धित सामग्री के पूरे भंडार को या तो हल्का किया जाएगा या फिर ऐसे रूप में बदला जाएगा ताकि वो फिर से संवर्धित न हो सके। अराक रिएक्टर में अब और निर्माण नहीं होगा और न ही वहाँ कोई प्रयोग होगा। पश्चिम देश अराक रिएक्टर से ज़्यादा चिंतित थे। ईरान सेफ्टी फ्यूजेज की संख्या नहीं बढ़ाने और संयुक्त राष्ट्र के परमाणु निरीक्षकों को अपने रिएक्टरों के उन हिस्सों को भी दिखाने के लिए तैयार हो गया है जो अब तक उनकी नज़रों से दूर रखे गए थे। हालाँकि इजराइल फैसले से खुश नहीं है। इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के मुताबिक ये एक खराब समझौता है, जिसने ईरान को वही चीज़ मुहैया कराई है जो वो चाहता था। कुल मिलाकर आने वाले समय के लिए ये समझौता मील का पत्थर साबित हो सकता है। Bureau report, DD news.